नमस्कार, मैं संदीप नोखवाल सभी दर्शकों का HBN 24 news में स्वागत करता हूं। क्या दिल्ली के अंदर बैठे पहलवान जो गोल्ड मेडलिस्ट है, जिन्होंने भारत का नाम रोशन किया है, क्या वो भाजपा सांसद बृजभूषण की लंका गिरा पाएंगे? आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में भाजपा सांसद, भाजपा के नेता बृजभूषण के इतिहास के बारे में। इतिहास जो इनको उनकी किस्मत को जो छोड़ के रख देगा, जिसके बाद आप एनालिसिस कर पाएंगे क्या बृजभूषण वाकई में दोषी है या दोषी नहीं है। क्योंकि पहलवान सुप्रीम कोर्ट तक चले गए हैं अपने न्याय पाने के लिए। दिल्ली पुलिस ने अभी तक कोई भी एफआईआर दर्ज उन पर नहीं की है। किस प्रकार की दबंगई बृजभूषण पुराने ज़माने से करते आ रहे हैं, ये आपको आज इस वीडियो में पूरा डिटेल्ड मिलेगा। तो वीडियो लास्ट तक देखिए, लाइक के साथ शेयर कीजिए। पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बृजभूषण की वो कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूं जब उन्होंने एक जमाने में पुलिस अधीक्षक यानी एसपी पर पिस्टल तान दी थी। उनकी ऐसी दबंगई है कि एक बार उन्होंने कॉलेज के समय में अपने हाथ से बम फोड़ दिया था। जी हाँ, ये बहुत बड़ी घटना है, यह देशद्रोह का मामला है। फिर भी आज बृजभूषण भाजपा के नेता बने हुए हैं, भाजपा का संरक्षण उन्हें प्राप्त है। तो ये बात कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि बृजभूषण के सर पर मोदी जी का हाथ है। बताना चाहूंगा कि एसपी पर पिस्टल तानी, हत्या की बात भी मानी, लेकिन बृजभूषण सिंह जिसको हटाने के लिए आज फुटपाथ पर पहलवान डटे हुए हैं, पहलवान भी नामी पहलवान डटे हुए हैं। देश की प्रदेश की बेटियों को न्याय नहीं मिल पा रहा है। वो जनवरी में एक बार जांच चालू हो गई थी, उसके बाद वो धरने पर उठ गए थे, लेकिन फिर से उन्हें धरने पर बैठना पड़ा क्योंकि जांच का निष्कर्ष सरकार नहीं निकाल पाई। ऐसे में बताना चाहूंगा कि एसपी ऑफिस में एसपी पर ही पिस्टल तान देने वाले नेता, राजनीति ऐसी कि लगातार छह बार सांसद का चुनाव जीत चुके हैं। कारोबार ऐसा कि 50 से ज्यादा स्कूल कॉलेज बृजभूषण के नाम पर चल रहे हैं। आपको बता दें कि रसूख ऐसा कि पार्टी लाइन से अलग भी बयानबाजी करते हैं। बेधड़क इतने के इंटरव्यू में हत्या की बात तक कबूलते हैं। दबदबा ऐसा कि 11 साल से भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बने हुए हैं। ये बृजभूषण के बारे में है। आपको बता दें कि एक बार फिर से देश के कई नामी पहलवान उनके खिलाफ जंतर मंतर पर प्रदर्शन कर रहे हैं। आठ पहलवान सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। इन्होंने कोर्ट से बृजभूषण के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। आपको बता दें कि एसपी ऑफिस में ही एसपी पर पिस्टल तान देने का मामला उन्नीस सौ सत्तावन का है। उन्नीस सौ सत्तावन में बृजभूषण सिंह सॉरी पैदा हुए थे। कॉलेज के दिनों से ही बृजभूषण छात्र से राजनीति में सक्रिय थे। आपको बता दें कि छात्र राजनीति के दौरान सत्तर के दशक में साकेत महाविद्यालय में महामंत्री बने।
राजनीति ऐसी कि कॉलेज के ही किसी मामले में उन्होंने हैंड ग्रेनेड चला दिया, जिसके बाद उनका नाम उछला और राजनीति में वो सक्रिय हो गए। उन्नीस सौ सतासी की बात है कि जिला के गन्ना डायरेक्टरी के चुनाव में बृजभूषण ने भी पर्चा भर दिया। बृजभूषण को एसपी ने बुलाया और उन्हें गाली देते हुए नामांकन वापस लेने की धमकी दी, जिसके एवज में बृजभूषण ने एसपी पर ही पिस्टल तान दी और दो सौ गालियां उन्हें दी। बाबरी मस्जिद गिराने के लिए फावड़ा और बेलचा भी उन्होंने लोगों को दिया। आपको बता दें कि चालीस लोग आरोपी बनाए गए थे, जिसमें बृजभूषण शरण सिंह भी शामिल थे मस्जिद मामले में, और उन्होंने कोई हथियार नहीं था तो उन्होंने फावड़ा और बेलचा दिया। सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने साल दो हज़ार बीस में बृजभूषण शरण सिंह समेत सभी आरोपियों को बरी कर दिया इन मामलों में। उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी के टिकट से शुरू हुआ जीत का सिलसिला। उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी का टिकट मिला और वो चुनाव जीते। आपको बता दें कि कांग्रेस के आनंद सिंह को अस्सी हजार वोटों से उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में हराया था। बृजभूषण को जेल में वाजपेयी की चिट्ठी मिली थी। चिट्ठी में क्या लिखा था आपको बता दें कि दाऊद से फोन पर बात होने टाडा मामले में वो जेल के अंदर बंद थे। सीबीआई ने उनके अभी आरोपों को फरी कर दिया। तीस मई उन्नीस सौ छियानवे को तिहाड़ जेल में सजा काट रहे बृजभूषण सिंह को प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की चिट्ठी मिली। उसमें उन्होंने लिखा कि आप बहादुर है, सावरकर जी को याद करिए, उन्हें उम्र कैद की सजा मिली थी। मायावती और संघ के बड़े नेताओं से पंगा भी उन्होंने लिया। गोंडा का नाम बदलकर लोकनायक जयप्रकाश नगर करने की घोषणा मायावती ने की थी। उसके बाद वो मायावती से भिड़ गए और विरोध भी शुरू हो गया, लेकिन नामकरण संघ के बड़े नेता यहाँ पर बृजभूषण का टिकट काटकर घनश्याम शुक्ल को दे दिया गया, जिसके दिनों वोट पड़ रहा था उसी दिन घनश्याम शुक्ल का एक्सीडेंट हो गया, उस मामले में भी दोषी पाए गए। लेकिन आपको बता दें कि बृजभूषण पर आरोप लगा, लेकिन कोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया, लेकिन वो आज भी मीडिया के सामने हत्या कबूलते हैं। बृजभूषण ने मंच पर पहलवान को भी थप्पड़ जड़ा था। रांची की घटना जहां पर पहलवान को थप्पड़ जड़ा था, ऐसी दबंगई उनकी देखी जा सकती है। इंटरव्यू में खुद हत्या करने की बात तक कबूला है। दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव से पहले उन्होंने मामला उन्नीस सौ तिरासी के मामले को लेकर उन्होंने कहा कि उन्होंने एक हत्या भी की थी। पचास से ज़्यादा स्कूल कॉलेजों के मालिक बृजभूषण है। प्रॉपर्टी की बात की जाए तो उनके पास पचास करोड़ के आसपास की प्रॉपर्टी देखी जा सकती है। अब कुछ मेन पॉइंट मैं बृजभूषण के बारे में आपको बताऊंगा। नवंबर दो हज़ार बाईस के अंदर बाराबंकी में भागवत समारोह में शामिल होने आए बृजभूषण सिंह ने बाबा रामदेव के बिजनेस चैन पतंजलि के घी को नकली घी बताया। फरवरी दो हज़ार बाईस में चुनाव प्रचार के दौरान बृजभूषण ने कहा कि ओवैसी हमारा मित्र है, वह पुराना क्षत्रिय है और भगवान राम का वंशज है। फरवरी दो हज़ार बाईस में श्रावस्ती के एक सम्मेलन में बृजभूषण ने कहा कि हिजाब तालिबानियों की विचारधारा है, यह आतंकवादियों की विचारधारा है। तालिबानियों के समर्थन में प्रियंका गांधी भी उतर आई है। मई दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव से पहले एक रैली में उन्होंने कहा कि मायावती उत्तर प्रदेश की गुंडी है, मायावती ने मुझे चुनाव के बाद जेल भेजने की धमकी दी, अब वह जेल जाएगी।
अभी रेसलर ने, पहलवानों ने जो अभी दिल्ली के अंदर बैठे हैं, उन्होंने आरोप लगाए हैं, शारीरिक शोषण के उन्होंने आरोप लगाए हैं। हमारे साथ कुछ राजनीति हुई है। सरकार ने कमेटी बनाई, चार हफ्ते का समय मांगा, लेकिन तीन महीने हो गए हमें इंतजार करते हुए हमारे साथ आज भी न्याय नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि दो दिन पहले हम पुलिस स्टेशन गए, जहां सात लड़कियों ने बृजभूषण के खिलाफ कार्रवाई करने की शिकायत दी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई, कोई एफ आई आर दर्ज नहीं हुई, जिसके बाद हम जंतर मंतर पर आए हैं। पूरे मामले की घटना आपको बता देता हूं कि अठारह जनवरी दो हज़ार तेईस को पहलवान जंतर मंतर पर पहुंचे। साक्षी मलिक, विनेश फोगाट, बजरंग पुनिया ने धरना दिया। फेडरेशन के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह और कोच पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए। उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस को खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से रेसलर की बातचीत हुई। उन्हें बृजभूषण सिंह से जवाब का इंतजार करने को कहा गया। बीस जनवरी दो हज़ार तेईस को पहलवानों ने ऐलान किया कि न्याय मिलने तक कोई कैंप ज्वाइन नहीं करेंगे। इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस को भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन ने जांच कमेटी बनाई। इसी दिन अनुराग ठाकुर ने रेसलर के साथ लंबी मीटिंग की और फिर धरना खत्म कर दिया। तेईस अप्रैल दो हज़ार तेईस यानी कल का दिन रेसलर विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया ने जंतर मंतर पर फिर से धरना शुरू किया। आरोप लगाया कि तीन महीने बाद कुछ नहीं हुआ और फिर से धरना है, और अब तक ये उन्होंने कहा कि जब तक हमें न्याय नहीं मिल जाता तब तक ये धरना जारी रहेगा, यानी देश की बेटियों को न्याय नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में पहले आपने सुना होगा काफ़ी राजनीतिकों की गुंडा सरकार है भाजपा के अंदर, भाजपा के अंदर गुंडे हैं, और आज आप देख सकते हैं एक ऐसा चेहरा मैंने आपको बताया है जिनकी बारे में आप शायद, अगर आप मैं आपको ना बताता तो शायद आप जान ही ना पाते कि बृजभूषण का चेहरा कैसा है, जो जनता को सामना लाना चाहिए, जनता के सामने मैं लेकर आया हूं। इसको लेकर आप अपने निजी विचार लिख सकते हैं, वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जुड़े रहिएगा H B N twenty four news के साथ। जय हिंद।